दोस्तों, मैं हूं अभिषेक, आपका सेल्फ प्रिपेयर GURUji, और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने PRESSURE COOKER के मेटालिक SAFETY PLUG को रिप्लेस कर सकते हैं। एक्चुअली कभी-कभी ये जो SAFETY PLUG है ये ब्लो हो जाता है, और इसलिए ब्लो नहीं होता है क्योंकि इसका दिल करता है ब्लो करने का, या ये वीक हो जाता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। एक्चुअली गलती आपकी होती है। आप अगर इसे टर्न करके देखेंगे तो देखेंगे कि यहाँ पे टोटली सेवन होल्स होता है जो कि स्टीम को बाहर निकलने देता है, और out of seven, out of seven एक भी होल अगर ओपन नहीं रहा तो PRESSURE COOKER के अंदर प्रेशर बिल्ड होने लगता है, और इसके पहले कि PRESSURE COOKER आपका फट जाए, कोई मिसहैपनिंग हो, ये SAFETY PLUG ब्लो हो जाता है और आपको सेव कर लेता है। इसीलिए जब भी आप खाना बनाएं तो इसको एक बार आप चेक कर लें कि सारे होल्स ओपन हैं या ना, और इसको आप एक बार आर पार देख सकते हैं कि ये क्लीन है कि नहीं, ओपन है कि नहीं। ओके, तो एक्चुअली क्या होता है कि जब भी आप राइस या दाल कुछ भी इसमें कुक करते हैं तो ये इसके अंदर जाता है जब स्टीम निकलता है तो काफ़ी प्रेशर के साथ, और आप इसे क्लीन नहीं करते हैं तो सारा अगर ब्लॉक्ड रहा तो वही प्रॉब्लम हो जाता है। ओके, तो इसको आप, अ, रिप्लेस करने के लिए काफ़ी इजी है, दो मिनट भी आपको नहीं लगेगा। आप या तो अगर आपके पास ऐसा प्लेयर है तो आप इसको प्लेयर से ओपन कर सकते हैं इस तरह से। ओके ओके, और अगर प्लेयर नहीं है तो कोई बात नहीं, किचन में इस तरह का स्पून होगा, उसका हैंडल ले लीजिए और इस तरह से टर्न कीजिए, थोड़ा स्ट्रांग होना चाहिए, आपका टर्न हो जाएगा ये। और एक बार टर्न हो गया, ये ढीला हो गया तो आप इसे आराम से ओपन कर लीजिए। ओके, आप इसको ओपन कर सकते हैं। ओके, ये आ जाएगा ईजिली। ओके, प्लेयर से तो बहुत अच्छा है, नहीं तो आप स्पून से भी काम चला सकते हैं। और इसमें एक ओरिंग होता है ब्लैक कलर का। ओके, तो ये आपका डिफेक्टिव वन है, और हर एक कंपनी का एक आता है SAFETY PLUG स्पेयर में। तो आप जैसे कि ये ट्वेंटी फाइव का है, PRESTIGE का है, तो आप मार्केट से ले सकते हैं। आप ले करके सिमिलर आता है, आप आराम से इसको ओपन करके रिप्लेस कर सकते हैं इस तरह से।
और इसे इस तरह से आप टाइट कर दीजिए, जैसे आपने ओपन किया था उसी तरह से आप टाइट कर लीजिए। एक साइड होल्ड कर लीजिए और एक साइड आप टाइट टाइट कर दिए, आपका ये रेडी हो गया। ओके, तो काफ़ी इजी है। आई होप कि नेक्स्ट टाइम आप ख्याल रखिएगा इस बात का कि ये ऐसा ये फिर प्रॉब्लम नहीं हो, क्योंकि ये बहुत डेंजरस होता है, गलती आपकी होती है। और आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट टाइम जब भी आपका ऐसा कुछ प्रॉब्लम होगा तो आप कोई service centre जाने की आपको ज़रूरत नहीं है, आप खुद से इस तरह का प्लग ला करके खुद से आप रिप्लेस कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन मिनट लगेगा आपको। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और आप चाहते हैं कि ऐसे वीडियोज़ मैं और बनाऊं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, thank you for watching.